खबर आज भी दुखद है। आज 60 लोगों ने अपनी जान जम्मू कश्मीर में कोविड 19 के चलते गंवाई है। 60 deaths. आज का ये जो 60 deaths का आंकड़ा है, अभी तक का हाईएस्ट टोल जो है वो कोविड 19 की सेकेंड वेव में है। और फर्स्ट वेव में भी अगर बात करें तो 60 तक मौतें जो हैं वो नहीं पहुंची थी जम्मू कश्मीर में। बतालीस मौतें इनमें से जम्मू डिवीजन से हुई हैं और 18 मौतें कश्मीर डिवीजन से हुई हैं। ये जो 42 का नंबर है, ये आंखें खोल देना चाहिए प्रशासन की और परेशान कर देना चाहिए हर उस नागरिक को जो इस समय वीडियो देख रहा है। 42 लोगों ने जम्मू डिवीजन से अपनी जानें गंवाई हैं और 18 लोगों ने कश्मीर डिवीजन से अपनी जान गंवाई है। साथ ही में 4788 पॉजिटिव केसेस आए हैं। जहां तक बात है पॉजिटिव केसेस की, ये नंबर कोई बड़ा नहीं है क्योंकि जितने सैंपल्स टेस्ट किए जा रहे हैं, आज ही की अगर बात करें पिछले 24 घंटों में 46,792 सैंपल्स टेस्ट किए गए थे। और डॉक्टर से हमारी जो बात हो रही है उनका एक यही कहना है कि कोविड की सेकेंड वेव में 10% पॉजिटिविटी पॉजिटिविटी रेट जो है वो एवरेज है। तो आपकी टेस्टिंग जितनी बढ़ेगी आपका 10% केसेस जो हैं वो पॉजिटिव आएंगे ही, जिसके चलते आज भी four thousand seventy eight, seven hundred eighty eight cases जो हैं आज भी पॉजिटिव आए हैं। लेकिन जो आंकड़ा हैरान कर देने वाला है वो है deaths का। आज अगर बात करें तो आज 16 मौतें गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जम्मू से हुई हैं, लेकिन 10 लोग वो थे जिनकी मौत उनके घरों पर हुई और उसके बाद उन्हें अस्पताल लाया गया, यानी कि 10 ब्रॉड डेड थे। कई सारे लोग जो घबरा रहे हैं अभी भी अस्पताल जाने से, ये सोच कर कि हम घर में ही ट्रीटमेंट कर लेंगे, हम घर में ऑक्सीजन सिलेंडर का इंतजाम कर लेंगे। आज हमारी बात ex HOD medicine doctor Anil Sharma से हुई, उन्होंने भी यही कहा कि ऑक्सीजन सैचुरेशन जब गिरनी शुरू हो जाती है उस पेशेंट को आप, अगर आपके पास मेडिकल एक्सपर्टीज नहीं है तो घर पे मैनेज नहीं कर सकते। 10 लोगों की जान जो बचाई जा सकती थी वो नहीं बच पाई क्योंकि वो लोग अस्पताल नहीं पहुंचे। उसके अलावा आज 16 deaths जो हैं जीएमसी जम्मू में हुई, बहुत शर्मनाक है। डेली जो figure government medical college Jammu से देखने को मिल रहा है बहुत शर्मनाक है। हालांकि केसेस ज़्यादा हैं, सीरियस पेशेंट ज़्यादा हैं, इसके चलते deaths ना हो ये भी कम है, इसकी भी पॉसिबिलिटी कम है जब सीरियस केसेस होंगे, जब लंग इन्वॉल्वमेंट होगी। और ये बीमारी ऐसी है जिसका अभी तक कोई परमानेंट इलाज नहीं है। तो 16 का फिगर ये जो आज देखने को मिल रहा है बहुत दुखद है। दो लोगों ने अपनी जान गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज रजौरी से गंवाई है, दो लोगों ने अपनी जान जो है जीएमसी कठुआ से गंवाई है, दो लोगों की मौत जीएमसी डोडा में हुई, तीन लोगों की मौत आज एस्कॉम्स बतरा में हुई, दो लोगों की मौत सीडी हॉस्पिटल जम्मू में हुई, एक व्यक्ति की मौत सीएच उधमपुर में हुई, दो लोगों ने अपनी जान डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल उधमपुर में गंवाई, एक व्यक्ति ने अपनी जान सीएचसी नौशेरा में गंवाई, एक व्यक्ति ने अपनी जान डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल किश्तवाड़ में गंवाई, एक व्यक्ति ने अपनी जान मिलिट्री हॉस्पिटल सतवारी में गंवाई, एक व्यक्ति की मौत नारायणा कटरा में हुई। 10 लोग जो ब्रॉड डेड थे। एक व्यक्ति की मौत स्किम्स बेमीना में हुई, दो लोगों ने स्किम्स सौरा में अपनी जान गंवाई, तीन लोगों की मौत एसएमएच श्रीनगर में हुई, एक व्यक्ति की मौत सीडी हॉस्पिटल श्रीनगर में हुई।
तीन लोगों ने अपनी मौत डिस्ट्रिक्ट तीन लोगों की मौत डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पुलवामा में हुई, एक व्यक्ति की मौत डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कुलगाम में हुई, एक व्यक्ति की मौत जेएलएनएम हॉस्पिटल श्रीनगर में हुई, एक व्यक्ति की मौत कम्युनिटी हेल्थ सेंटर कुपवाड़ा में हुई, दो लोगों की मौत डीसीएचसी छानापोरा में और एक व्यक्ति ने अपनी जान जीएमसी अनंतनाग में गंवाई। ये वो साठ मौतें हैं जो आज के दिन में कोविड 19 के कारण हुई और कल तक डिटेल्स भी आ जाएँगी कि किसकी उम्र कितनी थी, किसे कोमॉर्बिडिटी थी आ, कौन जो है वो सेवेरली इल काफ़ी देर से था। लेकिन फ़िलहाल डेथ का जो फिगर है 2672 पहुँच चुका है पूरे जम्मू कश्मीर में। ये फिगर जो है कश्मीर में 1533 है और जम्मू डिवीज़न में 1139। साथ ही में अगर बात करें एक्टिव केसेस की तो एक्टिव केसेस इस समय 46,535 पहुँच चुके हैं। यानी कि दिन के जिस तरीके से चार चार हज़ार केसेस आ रहे हैं, कोई बड़ी बात नहीं है कि कल जब आप आंकड़ा देखें तो वो आंकड़ा पचास हज़ार क्रॉस कर चुका हो। और साथ ही में अभी अगर बात करें उन लोगों की जिन्होंने रिकवर किया है, ऐसा नहीं है कि लोग रिकवर नहीं कर रहे, पच्चीस सौ लोग वो भी हैं जिन्होंने रिकवर किया है, लेकिन एक्टिव केसेस आपके तब बनते हैं जब आप रिकवरी का फिगर माइनस करते हैं, और रिकवरी का फिगर माइनस करने के बावजूद भी 46,535 लोग इस समय ऐसे हैं जो कोविड 19 से इन्फेक्टेड हैं। अगर बात करें डिस्ट्रिक्ट वाइज डिटेल्स की तो आज श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट में 853 केसेस आए हैं, जिनमें से पाँच ट्रैवलर्स हैं। पिछले दिनों के कंपैरेटिवली नंबर कम है, लेकिन नंबर कम होने का ये मतलब नहीं कि अब सावधानी बरतना छोड़ दें। बारामूला में 470 केसेस आए हैं, बड़गाम में 444 केसेस आए हैं। ये वो तीन डिस्ट्रिक्ट्स है जम्मू डिस्ट्रिक्ट को मिलाकर जहाँ पर कंप्लीट लॉकडाउन लगा हुआ था। पुलवामा की अगर बात करें, पुलवामा में 325 केसेस हैं जिनमें से दो ट्रैवलर्स हैं। कुपवाड़ा में 131 केसेस आए, ट्रैवलर कोई भी नहीं। अनंतनाग में 573 केसेस आए, दो ट्रैवलर्स। बांडीपुरा में 83 केसेस आए, पाँच ट्रैवलर्स। गांदरबल में 55 केसेस आए, ट्रैवलर कोई भी नहीं। कुलगाम में 237 केसेस आए, उनमें से एक ट्रैवलर है। ये जो पेरिफरीज हैं जिन्हें, जिन पर ज़्यादा ध्यान इस समय नहीं दिया जा रहा, इन पेरिफरीज से भी अब जो है केसेस बढ़ने शुरू हो गए हैं। बात क्या करें कुलगाम की, क्या हम बात करें कठुआ की, क्या हम बात करें अन्य जगहों की जहाँ से एकदम से स्पाइक जो है वो केसेस में देखने को मिलता है। शोपियां की अगर बात करें, शोपियां में 88 केसेस जो हैं वो आज के दिन में भी आए हैं। कश्मीर डिवीजन में ओवरऑल 3259 केसेस आए हैं, जिनमें से केवल 19 ट्रैवलर्स हैं। बाकी सभी वो लोग हैं जो लोकल पॉपुलेशन के हैं, जो कि कश्मीर से कोविड पॉजिटिव आए हैं। जम्मू डिवीजन की अब अगर बात की जाए, जम्मू डिवीजन में जम्मू डिस्ट्रिक्ट में 634 कोविड 19 केसेस आए हैं और उनमें से ट्रैवलर कोई भी नहीं। और जैसे कि आज डॉक्टर अनिल शर्मा ने भी बताया कि नंबर जो जम्मू डिस्ट्रिक्ट में आ रहा है 500-600 के करीब, मतलब ये नहीं है कि यहाँ पर इन्फेक्शन कम फैला है, इन्फेक्शन बहुत फैला है, लेकिन टेस्टिंग उस तरीके की नहीं हो रही। जिन लोगों को सिम्टम्स आ भी रहे हैं वो टेस्ट करवाने नहीं जा रहे, वो घर पर आइसोलेट हो रहे हैं, वो सोच रहे हैं हम ठीक हो जाएंगे, हमें टेस्ट करवाने की ज़रूरत नहीं, हमें कंफर्म करने की ज़रूरत नहीं, हमें डॉक्टर को कंसल्ट करने की ज़रूरत नहीं। ऐसा ना कीजिए। जम्मू डिस्ट्रिक्ट में भी टेस्टिंग को और अग्रेसिव करने की ज़रूरत है ताकि केसेस अंडर रिपोर्ट ना हो। और उधमपुर की अगर बात की जाए, उधमपुर से आज 181 केसेस आए हैं, 12 उनमें से ट्रैवलर्स हैं, 169 अन्य लोग हैं जो कोविड पॉजिटिव आए हैं। रजौरी, जहां पर लगातार कोविड 19 के केसेस का नंबर जंप कर रहा है, 247 केसेस आज भी रजौरी डिस्ट्रिक्ट से आए हैं, जिनमें से 2 ट्रैवलर्स हैं, 245 लोकल्स हैं। डोडा से आज 22 केसेस आए हैं। और डोडा की अगर बात की जाए, डोडा डिस्ट्रिक्ट में हालांकि नंबर ऑफ केसेस कम है, लेकिन डोडा में भी 71 deaths अभी तक कोविड 19 के कारण हुई हैं। जबकि अगर बात करें हम टोटल केसेस की जो आज तक डोडा डिस्ट्रिक्ट में आए हैं, 4102 टोटल केसेस जब से कोविड 19 की वेव शुरू हुई है तब से लेकर आज तक जो है डोडा में 4102 केसेस आए हैं। लेकिन उसके बावजूद भी अभी तक 71 लोगों ने अपनी जान डोडा डिस्ट्रिक्ट में गंवाई है। ये मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि डोडा डिस्ट्रिक्ट उन डिस्ट्रिक्ट्स में से भी है जहां पर वैक्सीनेशन ड्राइव काफ़ी स्लो है, जहां पर वैक्सीन बहुत कम लोग लगवाने के लिए जा रहे हैं। आप ये समझे कि नंबर ऑफ केसेस वहां पर कम है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप सेफ हैं। आज के दिन की भी अगर बात करें, जीएमसी डोडा में 2 लोगों की मौत हुई है। अगर नंबर कम है तो उसका ये मतलब नहीं है कि आप कोविड से प्रोटेक्टेड हैं। बहुत सारे लोग सीरियसली इल हो सकते हैं वहां पर भी, तो वैक्सीन ज़रूर लगवाएं। कठुआ की अगर बात की जाए, कठुआ में 169 केसेस जो हैं कोविड 19 के आज के दिन में आए हैं, जिनमें से 14 ट्रैवलर्स हैं। मुझे वो भी दिन याद है कि जब ट्रैवलर्स का नंबर जो है वो लोकल पॉपुलेशन से ज़्यादा हुआ करता था, लेकिन आज के टाइम में अगर देखें, आज पूरा दिन में भी जो 4788 केसेस आए हैं, 51 ट्रैवलर्स हैं, बाकी 4737 जो हैं वो लोकल्स हैं जो कोविड पॉजिटिव आए हैं। कठुआ में 155 लोकल्स हैं, 14 ही ट्रैवलर्स हैं। सांबा की अगर बात की जाए, 66 पॉजिटिव केसेस है, ट्रैवलर कोई भी नहीं। किश्तवाड़ में 23 केसेस आए हैं आज के दिन में भी। पुंछ में 82 केसेस आए हैं, 4 ट्रैवलर्स हैं, 78 लोकल्स हैं। रामबन में 63 केसेस आए हैं, रियासी में 42 केसेस आए हैं, इनमें से भी ट्रैवलर कोई भी नहीं है। ये सूरत हाल है आज के दिन का। और अगर बात की जाए बेड कैपेसिटी की, क्योंकि आज भी लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने ये भी अनाउंस किया है कि जम्मू डिवीजन में बेड कैपेसिटी बढ़ाई जाएगी, ऑक्सीजन के सिलेंडर्स जो हैं वो ज़्यादा प्रोवाइड किए जाएंगे, पैरामेडिकल स्टाफ को बढ़ाने की बात की गई, जो मेडिकल स्टाफ है उन्हें पेरिफेरी से लाकर उन्हें रैशनलाइज करने की बात की गई। कल जब वो दौरा कर रहे थे अलग अलग अस्पतालों का, तो उन्होंने कई सारी ऑब्जर्वेशंस की और इमीडिएटली डायरेक्शंस पास कर दी। आज के दिन बेड कैपेसिटी की अगर बात की जाए, तो 19 बेड्स फिलहाल इसमें बताए गए हैं बुलेटिन में कि 19 isolation beds government medical college में मौजूद हैं और आईसीयू बेड एक भी नहीं। चेस्ट डिजीज हॉस्पिटल की अगर बात की जाए तो 19 बेड्स चेस्ट डिजीज हॉस्पिटल में भी वेकेंट बताए जा रहे हैं और आईसीयू बेड केवल एक वेकेंट है। गांधीनगर हॉस्पिटल न्यू ब्लॉक की बात की जाए तो 91 बताया जा रहा है कि 91 आइसोलेशन बेड्स अवेलेबल हैं, लेकिन आईसीयू बेड कोई भी नहीं। 20 आईसीयू बेड्स वहां पर थे, 20 लोग एडमिट हैं वहां पर, लेकिन वो वेंटिलेटर के ऊपर नहीं है। लेकिन बात की जाए अगर गांधीनगर हॉस्पिटल ओल्ड ब्लॉक की, तो ओल्ड ब्लॉक में केवल आठ बेड्स जो हैं वो अभी तक वेकेंट है आइसोलेशन के और तीन बेड्स आईसीयू के वेकेंट है। सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल की बात की जाए, सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल में 11 बेड्स आइसोलेशन के अवेलेबल हैं और चार बेड्स आईसीयू के अवेलेबल हैं, बाकी बेड्स जो हैं वो फिल हो चुके हैं। एस्कॉम्स में अभी 16 बेड्स जो हैं आइसोलेशन के वेकेंट बताए जा रहे हैं, माफ़ कीजिएगा 35 बेड जो हैं आइसोलेशन के वेकेंट बताए जा रहे हैं। और आईसीयू बेड्स की अगर बात की जाए, आईसीयू बेड कोई भी अवेलेबल नहीं है। 16 लोग एडमिट हैं और 16 के 16 लोग नॉन इन्वेजिव वेंटिलेटर के ऊपर हैं। साथ ही में अगर बात की जाए अन्य अस्पतालों की, नारायणा हॉस्पिटल की, नारायणा हॉस्पिटल में भी इस समय 22 बेड जो हैं वो आइसोलेशन के अवेलेबल हैं और आईसीयू के तीन बेड्स अवेलेबल हैं। ओवरऑल अगर देखा जाए उन लोगों की बात जो कि इस समय जम्मू डिवीजन में हैं और अलग अलग अस्पतालों में आईसीयू के अंदर एडमिट हैं, तो उनका नंबर भी मेरे पास है। Nearly one one eighty one eighty ऐसे लोग हैं जो इस समय जम्मू डिवीजन में अलग अलग अस्पतालों में आईसीयू के अंदर एडमिट हैं। उसमें से 11 लोग जो हैं वो इन्वेजिव वेंटिलेटर के ऊपर हैं, 93 लोग नॉन इन्वेजिव वेंटिलेटर के ऊपर हैं और 76 वो लोग हैं जो आईसीयू में हैं लेकिन जिन्हें वेंटिलेटर की ज़रूरत नहीं है। कश्मीर डिवीजन की अगर बात की जाए तो बेड्स की जहां तक बात है, हालात और ज़्यादा ग्रिम हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि वहां पर नंबर ऑफ केसेस जो हैं वो जम्मू डिवीजन के कंपेरेटिवली ज़्यादा हैं, यानी कि हॉस्पिटलाइजेशन भी ज़्यादा होगी, हॉस्पिटलाइजेशन ज़्यादा होगी तो यानी कि बेड्स कैपेसिटी जो है वो कम हो जाएगी। एसएमएचएस हॉस्पिटल में अगर बात की जाए तो तीन बेड्स वेकेंट है आइसोलेशन के और आईसीयू का एक ही बेड अवेलेबल है। स्किम्स हॉस्पिटल हो, चेस्ट डिजीज हॉस्पिटल हो या फिर स्किम्स बेमीना हो, स्किम्स सोरा हो या स्किम्स बेमीना हो या सीडी हॉस्पिटल श्रीनगर हो, तीनों जगहों पर आईसीयू का एक भी बेड अवेलेबल नहीं है। स्किम्स सोरा में लगभग दो बेड्स जो हैं वो आइसोलेशन के वेकेंट हैं। सीडी हॉस्पिटल श्रीनगर में सात बेड्स आइसोलेशन के वेकेंट हैं। स्किम्स बेमीना श्रीनगर में पैंतीस बेड्स आइसोलेशन के वेकेंट हैं। जेएलएनएम हॉस्पिटल में पच्चीस बेड्स जो हैं वो आइसोलेशन के वेकेंट हैं और आठ बेड्स आईसीयू के वेकेंट हैं। लेकिन अन्य बाकी जगहों पर आपने देख ही लिया कि वहां पर जगह नहीं है आईसीयू में, आईसीयू में बेड्स फुल फिलअप हो चुके हैं। वहीं अगर बात की जाए उन लोगों की जो लोग आईसीयू में एडमिट हैं कश्मीर में, तो 112 लोग वो हैं जो आईसीयू में तो हैं, लेकिन जिन्हें वेंटिलेटर की ज़रूरत नहीं। 97 लोग वो हैं जो कि नॉन इन्वेजिव वेंटिलेटर के ऊपर हैं और 22 लोग वो हैं जो कि इन्वेजिव वेंटिलेटर के ऊपर हैं कश्मीर में। ये सूरत हाल है जम्मू कश्मीर की, जहां लगातार जो है नंबर ऑफ केसेस बढ़ते जा रहे हैं। अब बात करें कि करना क्या है, ज़रूरत क्या करने की है। पहली चीज़ कि ज़रूरत ना हो तो घर से बाहर ना निकलें। दूसरी चीज़ कि आप जब शादियों में जा रहे हैं, आप ये नहीं समझ रहे कि उस क्लोज सेटिंग में जब आप एक हॉल के अंदर हैं, आप खाना खाने के लिए अपना मास्क नीचे उतारते हैं, आप नहीं जानते कि उस जगह पर एक भी व्यक्ति अगर पॉजिटिव होगा तो वो कितने और लोगों को पॉजिटिव कर सकता है। उसके अलावा सरकार को क्या करने की ज़रूरत है? पहली चीज़ जो डॉक्टर्स भी कह रहे हैं, ये जो आपने लॉकडाउन के दौरान टाइमिंग रखा हुआ है सुबह छः से दस का, ये किसी भी तरीके से लॉजिकल नहीं है, क्योंकि छः बजे कोई ग्रोसरी शॉपिंग करने जाएगा नहीं और आठ से दस बजे के बीच में जब लोग एकदम से दुकानों पर चले जाएंगे तो भीड़ ही इकट्ठा होगी। आप ये सोचेंगे कि हम अगर पूरा दिन के लिए दुकानें खोल देंगे तो लोग जो है आते जाते रहेंगे वहां पर। अगर एक व्यक्ति जो है आ जा रहा है उससे कोई इन्फेक्शन नहीं फैलेगा। अगर पंद्रह लोग एक साथ एक दुकान के ऊपर जा रहे हैं तो इन्फेक्शन फैलने का खतरा होता है। उसके अलावा जहां तक बात है मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर की, बहुत ज़रूरत है मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर की। आपके पास खाली हॉस्पिटल की बिल्डिंग्स पड़ी हुई हैं, आप उन्हें क्यों नहीं कन्वर्ट करते कोविड केयर सेंटर्स में? आपके पास जितने भी खाली स्पेसेस पड़े हैं, आप वहां पर बेड्स लगाकर क्यों अपनी बेड कैपेसिटी नहीं बढ़ाते? आपको लग रहा है अभी हमें ज़रूरत नहीं है, अभी मैनेज हो जाएगा, मैनेज नहीं हो पाएगा, क्योंकि मैनेज जो है वो डॉक्टर्स को करना है और इस टाइम पर ऑलरेडी पेशेंट का लोड कितना ज़्यादा है इन डॉक्टर्स के ऊपर। वहीं ये भी देखना होगा कि इस टाइम पर ये जो कोविड की सेकेंड वेव चल रही है, कुछ डॉक्टर्स का कहना है कि पीक आ चुकी है, कुछ डॉक्टर्स का कहना है कि अभी पीक आना बाकी है। तो आप ये सोच कर चले कि अगर पीक आना भी बाकी है तो हालात और कितने खराब हो सकते हैं आने वाले दिनों में। इस टाइम पर जो प्रॉब्लम्स पेशेंट्स को आ रही हैं, इस टाइम पर जो प्रॉब्लम्स अटेंडेंट्स को आ रही हैं, आपको उसे अभी इंश्योर करना है ताकि आने वाले दिनों में अगर तो सिचुएशन बेहतर होती है बहुत अच्छा है, लेकिन अगर सिचुएशन बेहतर नहीं होती तो मसला जो है वो और ज़्यादा बड़ा ना बन जाए। मीडिया को भी कोई खास शौक नहीं है पेशेंट के चेहरे दिखाने का या उसकी किराहें जो हैं वो कैमरा में कैप्चर करने का। लेकिन जब एक पेशेंट को बेड बड़ी मुश्किल से मिलता है, दो दो घंटे इंतज़ार करना पड़ता है, ऑक्सीजन के लिए वो कॉल लगाता है, कोई जवाब नहीं देता, कंट्रोल सेंटर में वो नंबर घुमाता है, कोई जवाब नहीं देता। जब एक पेशेंट बीमार होता है, उसका परिजन जो है परेशान होता है, तो हमारे पास भी और कोई ऑप्शन नहीं बचता ये कहने के सिवा कि यहाँ पर जो है प्रशासन फेल हो रहा है।
अभी जिस तरीके से मैनेजमेंट की जा रही है, हालात उतने भी सीरियस नहीं बने हैं जितने बाकी जगहों पर देश भर में बन चुके हैं। लेकिन आप ये ज़रूर समझें, जिस तरीके से जम्मू डिवीजन में खास तौर पर कोविड 19 के केसेस डॉक्टर्स कह रहे हैं अंडर रिपोर्टेड जा रहे हैं, वो जो डेथ टोल है वो सामने है कि बढ़ता ही जा रहा है। कुछ ना कुछ करने की तो ज़रूरत है जिससे इस पर रोकथाम लगाई जा सके। वहीं लोगों से भी ये गुजारिश कि आप क्यों डरते हैं, क्यों घबराते हैं, क्यों नहीं बताते अगर आप बीमार हैं। आप जितना इस बीमारी को छुपाएंगे, आप अपने आप को और डेंजर में डाल रहे हैं। आपको 5 दिन से बुखार है, आप कह रहे हैं कोई बात नहीं है, ये जॉन्डिस होगा, ये कोई और बीमारी होगी, ये कोविड नहीं है। अगर ये कोविड हुआ तो आप अपनी जान खतरे में डाल रहे हैं, आप किसी और की जान खतरे में नहीं डाल रहे। आप खुद बीमार होंगे, आप 5 दिन से आपका बुखार अगर नहीं टूट रहा, आप टेस्ट नहीं करवा रहे, आप अस्पताल नहीं जा रहे, आप कह रहे हैं कोविड नहीं है तो आप अपना ऑक्सीजन सैचुरेशन चेक नहीं कर रहे। फिर किसे मालूम है कि आपने और कितने लोगों को यही सोचते हुए इन्फेक्ट कर दिया होगा कि मैं तो कोविड पॉजिटिव हूं ही नहीं। और कई नए सिम्टम्स भी डॉक्टर्स बार बार बता रहे हैं कि अगर आपका पेट खराब हो रहा है उसे भी सीरियसली ले, स्किन रैश डेवलप हो रहा है उसे भी सीरियसली ले, जुकाम हो रहा है उसे भी सीरियसली ले, खांसी हो रही है उसे भी सीरियसली ले। ये सारे सिम्टम्स डॉक्टर बार बार बता रहे हैं। आपका फिर भी कहना है कि ये खांसी ये बस एलर्जी हो गई है, ये मैंने कुछ गर्म खा लिया था उससे हो गया है, ये मैंने कुछ ठंडा पानी पी लिया था उससे हो गया है। ठंडा पानी पीने से जो गला खराब होगा वो आपका 5-5 दिन तक नहीं रहेगा। और 5 दिन 10 दिन लगाने के बाद जब आप अस्पताल पहुंचते हैं फिर आप कहते हैं कि डॉक्टर्स ने कुछ किया नहीं। जब आप टाइमली अस्पताल पहुंचेंगे, जब आप इस बीमारी को सीरियसली लेंगे और सोचेंगे कि मैं रिकवर भी कर सकता हूं अगर मुझे, मैं पहले ही टेस्ट करवा लूं, मैं जो प्रॉपर मेडिसिन बताई जा रही हैं वो लूं और मैं सारे प्रिकॉशंस लूं। आखिर में आप लोगों से बस यही गुजारिश, खुद को वैक्सीनेट करवाएं। जिन्होंने अभी तक नहीं करवाया है वो खुद को वैक्सीनेट करवाएं। और बाकी लोग, अगर आपका स्लॉट अभी तक नहीं आया है, अगर आप खुद को भी वैक्सीनेट नहीं करवा पा रहे हैं, कृपया करके घर से बाहर ना निकलें। घर से बाहर तब तक ना निकलें जब तक कोई काम ना हो। और काम के लिए भी अगर निकल रहे हैं तो मास्क पहनकर निकलिए, दो-दो मास्क पहनकर निकलिए और किसी से बात करते टाइम मास्क नीचे ना करें। हमने विजुअल्स आपको thestraightline के माध्यम से दिखाए, दो बुजुर्ग लोग आपस में बात कर रहे हैं, आपस में बहस कर रहे हैं, मास्क नीचे करके कर रहे हैं। आप जब बात करते हैं आपके मुंह से ड्रॉपलेट्स निकलते हैं, आप किसी और को इन्फेक्ट कर रहे हैं। वो जब बात करते हैं उनके मुंह से ड्रॉपलेट्स निकलते हैं, वो आपको इन्फेक्ट कर सकते हैं। तो बात करते समय तो कम से कम मास्क पहन कर रखें। आप गाड़ी में ट्रैवल कर रहे हैं कोई बात नहीं, गाड़ी का शीशा नीचे करते हैं, मास्क पहनिए, मास्क पहनिए। मास्क नहीं पहनेंगे खुद भी इन्फेक्ट होंगे और परिवार वालों को भी इन्फेक्ट करेंगे। ये बीमारी ऐसी है, precaution is the best cure. तो प्रिकॉशंस लें, स्टे सेफ, स्टे होम।